आज हम एक एडवांस responsive table बनाने जा रहे हैं, वो भी CSS की हेल्प से। मैंने पिछली वीडियो में सिंपल एक table बनाई थी HTML और CSS का यूज़ करके, बट आज की वीडियो CSS पर बेस है और CSS में आने वाले कुछ टॉपिक्स पर भी हम डिटेल में बात करेंगे, क्योंकि आप अगर इस वीडियो पर आए हो तो खाली हाथ वापस ना जाओ। We are spreading knowledge to this world and ये नॉलेज टोटली फ्री है, तो हमें सपोर्ट करें ताकि ये नॉलेज और आगे तक जाए। हमें सपोर्ट करने के लिए सिंपल इस वीडियो को लाइक करो और शेयर करो अपने फ्रेंड्स में। और अगर आप digital marketing, PHP, WordPress, Blogger से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक्स सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेना, क्योंकि हर दिन मैं एक न्यू टॉपिक पर वीडियो लाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं Intro के बाद। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार्थ और welcome है आप सबका मेरे चैनल SECHNO में। तो यहाँ पे मैंने एक table बनाई हुई है, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो सिंपल। तो मैंने एक table टैग को यूज करके ये सिंपल एक table बनाई है, जिसपे मैंने 6 कॉलम एंड 6 रोज ली हुई हैं। सब में मैंने यहाँ पे डेटा डाला हुआ है। तो सिंपल इसमें मैंने यहाँ पे table टैग के अंदर रोल इसको table दिया है। Then table के अंदर हमने table का हेड दिया है, जो हमारा ये हेड होता है table का। Then इसको रोल दिया row group. Then table head के अंदर हमने table की रो दी है, जिसको रोल दिया हमने रो। एंड table रो के अंदर हमने table की हेडिंग दी है टी एच करके। Then उसको रोल दे दिया हमने कॉलम हेडर। तो कॉलम हेडर हमने ऐसे करके 6 ले लिए। Then सब में हमने first name, last name, email, number, phone number, date of birth and education डाल दिया। Then हमने यहाँ पे table का हेड क्लोज कर दिया, ठीक है। ये हो गया हमारा हेड, जो हमारा यहाँ पे हेड आ रहा था, ये वाला, ठीक है, ऊपर वाला। Table हेड के नीचे हमने लिया table की बॉडी, जिसके अंदर हम सारा डेटा डालेंगे। Table बॉडी के अंदर लाइक जैसे हम पहले करे, जैसे ऊपर लिया था हमने टी आर, यहाँ पे भी हमने table की रो ले ली, एक रो बनाएंगे तो। एंड table की रो के अंदर हमने एक टी डी लिया, table का डेटा लिया, then उसको दे दिया सेल। ऊपर दिया था हमने कॉलम हेडर, ये वाला कॉलम हेडर दिया था, एंड नीचे रोल दे दिया हमने सेल, ठीक है। उसके नीचे ऐसे मैंने 5 कॉलम बना लिए, मतलब 5 रो बना ली। यहाँ पे देखो, एक ये टी आर की रो यहाँ तक हो गई, ठीक है, एक टी आर की रो यहाँ से स्टार्ट हो गई, ये मैं एक मिनट यहाँ पे ये, ये देखो एक रो यहाँ पे आ गई, एक रो यहाँ पे, एक रो यहाँ पे, एक रो यहाँ पे, ठीक है। ऐसे करके यहाँ पे 6 रो आ गई है, ठीक है। तो यहाँ पे ये 6 कॉलम हो गए और ऊपर हमारा एक हेडिंग हो गया, ठीक है। तो सिंपल यहाँ पे मैंने एक table बना ली। तो देखो ये बिल्कुल भी responsive नहीं है अभी, तो सिंपल इसको CSS की हेल्प से हम responsive करने जा रहे हैं अब। तो उसके लिए हमें अपनी फाइल जो यहाँ पे लिंक करनी थी, मैंने पहले से लिंक करी हुई है, लिंक रिलेट करके then custom dot C S S. तो यहाँ पे मेरी ये custom dot C S S की फाइल्स है। तो यहाँ पे हम media से स्टार्ट करेंगे। देखो गाइज, media को लिखने के यहाँ पे दो तरीके हैं, या तो media ओनली screen करके लिख सकते हो, like only screen and then यहाँ से अपने स्टार्ट कर सकते हो, जैसे मैक्सिमम विड्थ, ठीक है, ओके। या फिर आप ओनली media को लेकर भी स्टार्ट कर सकते हो, ये यहाँ से हटा दो, ठीक है। Then इसको मैं करता हूँ, यहाँ पे मैं ले लेता हूँ इसका सेवन सिक्सटी पी एक्स ले लेता हूँ, ठीक है अभी। एंड आगे मैं लिखता हूँ कॉमा, लाइक देखो मैं इसमें कह रहा हूँ कि अगर मेरा media मैक्सिमम विड्थ चार सात सौ साठ पी पिक्सल्स है, then आगे मैं कहता हूँ मिनिमम डिवाइस width, ठीक है। मेरी अगर 768 मैक्सिमम विड्थ होगी, मतलब मिनिमम विड्थ होगी 768 कम से कम, ओके। एंड इसमें दे दूंगा मैं एक मैक्सिमम डिवाइस विड्थ, इसको मैं ले लेता हूँ 1024 पी एक्स, मतलब पिक्सल्स। देन यहाँ से अब मैं अपना स्टार्ट करता हूँ। देन मैं लूँगा अंदर Table, जो यहाँ पे मैंने Table ली अंदर, एक तो इसको लूँगा Table को, ठीक है। देन कॉमा लगा के इसके लूँगा मैं टी हेड, टी हेड, ठीक है। देन इसके अंदर मैं ले लूँगा टी बॉडी, इसके अंदर फिर T H, then T D, then T R, ठीक है। मैंने सारे ले लिए जितने भी हमारे इसमें टैग्स हैं, लाइक Table हो गया, Table का हेड हो गया, यहाँ पे टी आर हो गया, टी एच हो गया, फिर Table बॉडी हो गया, और फिर ये टी डी हो गया, ठीक है। तो हमने यहाँ पे सारे ले लिए, ओके। तो हम इसमें अब अंदर लिखेंगे Display Block, ठीक है। तो हमने यहाँ पे Display Block क्यों लिया और Display Block होता क्या है, तो मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा। तो जो यहाँ पे ब्लॉक होता है वो किसी element को यहाँ पे ब्लॉक कर देता है। लाइक अगर यहाँ पे ए है तो यहाँ पे ए की फुल विड्थ हो जाएगी, देन यहाँ पे ए की फुल विड्थ हो जाएगी, मतलब पूरी विड्थ दे देगा, ठीक है। उसका मतलब होता है Display Block. लाइक हमने Table लिया तो Table को फुल विड्थ दे देगा, टी हेड लिया तो टी हेड को भी फुल विड्थ दे देगा, टी बॉडी को फुल विड्थ दे देगा, ठीक है। तो हमने ऐसे सबको करके इसमें Display Block कर दिया है, ठीक है। हम यहाँ पे नीचे आएंगे, देन यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे T head and T R, ठीक है। देन यहाँ पे स्टार्ट करेंगे हम अपना, इसको देंगे Position Absolute. अभी मैं आगे बताऊंगा ये Position Absolute होता क्या है, पहले इसको कंप्लीट कर लूँ। इसको टॉप दे देते हैं minus nine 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 pixels, ठीक है। देन इसमें लेफ्ट इसको दे देता हूँ मैं minus nine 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 pixels, ठीक है, ओके। देन इसमें मैं इसको यहाँ पे कर देता हूँ सेव, ठीक है। अभी मैंने ये सेव कर दिया, यहाँ पे देखो कुछ इफेक्ट पड़ा नहीं है हमारा खासा सा। एक्चुअली सॉरी गाइज, हमने यहाँ पे एक दिक्कत कर दिया, यहाँ पे करली ब्रेसेस नहीं आएंगे, यहाँ पे सिंपल आपका ब्रैकेट आएगा, ठीक है। देन इसको मैंने कर दिया, देन इसको मैं चेंज कर देता हूँ, इसको भी करना है, ठीक है। इसको करता हूँ मैं सेव, देखो यहाँ पे ये चेंज हो गया अब, ओके। जैसे मैंने आपको बताया हर कोई लाइन अपना विड्थ ले लेगी, फुल विड्थ में देखो यहाँ पे फुल विड्थ आ गई है, सबने अपनी विड्थ ले ली है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि Absolute मेथड होता क्या है, जो मैंने यहाँ पे Position में Absolute लगाया, ये एक्चुअली में होता क्या है। लाइक आपने कोई element लिया, देन Position Absolute दिया, तो वो उतनी ही विड्थ लेगा जितना element है, और आप उस element को किसी भी element के अंदर फिक्स कर सकते हैं। आगे हम इसे और अच्छे से प्रैक्टिकल से समझेंगे, बाकी अभी हम इसको पूरा कर लेते हैं नीचे। देन यहाँ पे नीचे आता हूँ मैं, यहाँ पे लेता हूँ Table की रो, देन कल से स्टार्ट। यहाँ पे मैं सिंपल इसको मार्जिन देता हूँ, मार्जिन में zero zero and one R E M, ठीक है, एंड ज़ीरो, ठीक है।
बंद कर देता हूँ। मैं यहाँ पे हमने टी आर को मार्जिन दे दिया। अब नीचे आके हम टी डी को यूज़ करेंगे, Table डेटा को। तो इसमें सिंपल हम यहाँ पे पहले बॉर्डर का bottom देंगे, यहाँ पे बॉर्डर bottom इसको हम दे देंगे one P X solid and इसको कलर दे देंगे ई ई एंड ई, ठीक है। तो सिंपल नेक्स्ट पे जाके मैं इसको Position दूंगा, Position relative, relative, ठीक है। नीचे आके मैं दूंगा इसको पैडिंग लेफ्ट, पैडिंग लेफ्ट इसको दे देता हूँ मैं फिफ्टी परसेंट, ओके। नेक्स्ट मैं इसको सेव कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बॉर्डर आ गया, then ये बिल्कुल सेंटर में हो गया, पैडिंग लेफ्ट आ गई फिफ्टी परसेंट, ओके। अरे सॉरी मैंने Position नहीं दिया, Position ठीक कर लूँ, ओके। तो मैंने देखो यहाँ पे Position इसका relative दिया है और मैंने यहाँ पे Position इसका भी सही कर लेते हैं यार, Position हाँ, बहुत गलतियाँ हो रही है यार, Position ठीक है, ओके। तो क्या गायब हो गया है, अभी आगे आएगा, ठीक है, बात करेंगे अभी। तो यहाँ पे मैंने position absolute and position relative क्यों दिया? Position Absolute तो मैंने आपको बता दिया क्यों दिया। अब हम बात करते हैं कि relative क्या होता है। Position relative मेथड में element पूरी रो कवर करेगा, इसमें element की कोई रो नहीं रहती, इसमें element की रो की width हंड्रेड परसेंट ही रहती है। अब सिंपल दोनों में मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा कि Absolute में और relative में क्या डिफरेंस है। लाइक पहले आपको मैं ड्रॉ करके समझाता हूँ, पेंट का यूज़ करूँगा, ठीक है। लाइक यहाँ पर दो स्क्वेयर्स हैं हमारे पास, ठीक है, एलिमेंट्स मान लो या स्क्वेयर्स मान लो। अभी इनमें कोई भी हमने Position relative वगैरह कुछ नहीं दिया है, अभी सिंपल हमारे पास स्क्वेयर्स हैं। अब हमने इस बॉक्स के अंदर Position दे दिया Absolute, अब ये यहाँ से उठ के चला जाएगा यहाँ, ये ऐसे हो जाएगा। या फिर अगर देखो इससे हम छोटा लें, ये है, तो ये यहाँ से उठ के हो जाएगा ऐसा, तो ऐसा दिखेगा, मतलब उसमें अंदर फिक्स हो जाएगा, ओके। ये हो गया हमारा Absolute मेथड। और अगर हम बात करें relative की, लाइक आपने यहाँ पे कुछ लिखा, जैसे मैं लिख देता हूँ टेस्टिंग, ठीक है, इसको कैपिटल में कर लेता हूँ, ये टेस्टिंग हो गया हमारे पास। अभी ये जो हमारा relative है, इसमें हम कुछ भी CSS का यूज़ करके इसको width वगैरह देंगे तो ये यहाँ से लेकर यहाँ तक रहेगा पूरा, यहाँ तक एंड तक रहेगा बिल्कुल। ये होता है relative. और अगर इसी एग्जांपल में हम Position relative को Absolute में कर दें तो ये यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा, एंड से एंड तक इतना हो जाएगा ये, बस इसकी width इतनी ही होगी। Relative में क्या था, इसकी width इतनी थी कंप्लीट, ठीक है। Absolute कर दिया तो क्या हुआ, इसकी width हो गई इतनी जितना इसका टेक्स्ट है।
ओके, इतना हो गया। अब समझ में आया Position, Relative और Absolute में डिफरेंस क्या है। तो मैंने आपको ड्राइंग करके भी समझाया, लाइक हम अब इसको लाइव भी करते हैं, इसको मैं डोंट सेव करता हूँ, अपने प्रोजेक्ट पे जाते हैं। मैंने यहाँ पे देखो Absolute का एक एग्जाम्पल बनाया हुआ है, तो सिंपल मैं इसको खोलूँगा, यहाँ पे जाऊँगा, इसको कॉपी कर लूँगा पहले, देन यहाँ पे पेस्ट करूँगा, इसमें मैं लिखूँगा यहाँ पे Absolute, Absolute, देन एंटर कर दूँगा, ठीक है। देखो यहाँ पे ये आ रहा है, आ, ये वाला जो है ये तो relative मेथड है, ठीक है, और ये वाला जो है ये Absolute है। Relative में देखो मैंने जैसे बताया था फुल विड्थ आ रही है, देखो यहाँ तक पूरा कैप्चर कर रहा है, और यहाँ पे ये यहाँ तक दे रहा है। ये इतना ही क्यों दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे हमने इसको विड्थ दे रखी है 200 पिक्सल्स, ये रहा यहाँ पे 200 पिक्सल्स, 400 पिक्सल सॉरी। तो यहाँ पे अगर मैं इसको 100% करूँगा, 100% सेव, देखो ये पूरा कंप्लीट 100% हो गया, ठीक है। अगर मैं इसी को Position को यहाँ पे Absolute कर देता हूँ, Absolute, देन इसको करूँगा सेव, देखो ये यहाँ तक पूरा जा चुका है कंप्लीटली, ठीक है। और लाइक इसको कर दूंगा मैं relative, उल्टा करने जा रहा हूँ, relative, relative एंड सेव, ठीक है। अब देखो ये वाला आ चुका है इधर और ये वाला जा चुका है उधर, देखो देख रहे हो ना, यहाँ पे इधर जा चुका है और ये वाला इधर आ चुका है। तो इसमें ये मैटर नहीं करता आपने क्या टॉप दिया है क्या राइट दिया है, आपने सिंपल आपका स्टार्टिंग से स्टार्ट होगा relative मेथड के अंदर। और इसका ही अगर हम दूसरा एग्जांपल बात करें, लाइक मैंने relative बनाया हुआ है, यहाँ पे मैं सिंपल इसको लिखता हूँ relative, देन करता हूँ सेव, सेव नहीं सॉरी एंटर। तो यहाँ पे देखो ये आ गया हमारा relative मेथड, पूरा कंप्लीट जा रहा है उधर तक, पूरी रो में फैला हुआ है, ठीक है। अगर मैं इसको relative को यहाँ से Absolute कर देता हूँ, Absolute मेथड, एंड इसको करता हूँ सेव, देखो जैसे मैंने आपको बताया था उतनी ही रो लेगा जितना एलिमेंट है, तो उतना ही ले रहा है। इसका ये बॉर्डर है यहाँ से यहाँ तक, बस। अब समझ आ गया आपको Absolute और Relative में डिफरेंस क्या है। Absolute हम क्यों यूज़ करते हैं और Relative हम क्यों यूज़ करते हैं। Position Absolute मेथड हम तब यूज़ करेंगे जब हमें लाइक यहाँ पे एक कॉलम चाहिए, यहाँ पे दूसरा कॉलम चाहिए, यहाँ पे तीसरा कॉलम चाहिए, लाइक उस केस में हम करते हैं Absolute का यूज़, क्योंकि वो उतनी ही विड्थ लेगा जितना टेक्स्ट है। और relative मेथड हम कहाँ यूज़ करते हैं, लाइक आपको responsive बनाने के लिए, जैसे आप यहाँ पे एक दे रहे हो, नीचे दूसरा दे रहे हो, तीसरा दे रहे हो, चौथा दे रहे हो, ठीक है, उस केस में हम देते हैं relative method. Like full width हो जाती है वो कंप्लीट, उसमें कोई और टेक्स्ट आ ही नहीं सकता कहीं और से। लाइक अगर ऊपर एक टेक्स्ट है ना, तो नीचे वाला किसी भी केस में ऊपर नहीं आ सकता जब तक हम उसको मार्जिन या पैडिंग नहीं देंगे। अब इसको मैं कैंसिल करता हूँ, हम अपने प्रोजेक्ट पर वापस आते हैं। अब मैं इसके नीचे आता हूँ, नीचे लिखता हूँ मैं टी डी एंड इसके पीछे लिखूंगा बिफोर, मतलब कि जो डेटा है उससे पहले। देन इसमें लिखूंगा मैं Position, इसको दूंगा Position एंड, uh, Absolute, Position Absolute है, एंटर, एंड इसको दूंगा मैं टॉप पे zero, then enter, then left को दूंगा इसको मैं सिक्स पी एक्स दे देता हूँ, ठीक है। Then enter, then width मैं इसको दे दूंगा, हमारी विड्थ है इसका फोर्टी फाइव परसेंट, देन इसको वन, देन नीचे आके पैडिंग राइट दूंगा, पैडिंग राइट मैं इसको दे देता हूँ सिक्स, दस पी एक्स दे देता हूँ, चलो ठीक है। अब मैं देता हूँ नीचे आके इसमें वाइट स्पेस, वाइट स्पेस, मेरा पीसी थोड़ा हैंग कर रहा है, नो रैप। अब हम बात करते हैं ये वाइट स्पेस नो रैप क्या होता है। तो आपको वाइट स्पेस जो ये वर्ड है इसको देख के क्या समझ आ रहा है, वाइट और स्पेस में, लाइक वाइट का मतलब होता है सफ़ेद और स्पेस का मतलब जगह। लाइक देखो कोई भी आपका टेक्स्ट, तो ये जितना भी है आपका सारा ये वाइट स्पेस है, सारा का सारा। जहाँ भी हम टेक्स्ट लिखते हैं उसको वाइट स्पेस बोलते हैं। अभी ये सारा वाइट स्पेस है। और दूसरा वर्ड जो है नो रैप, इसका मतलब आपको क्या समझ आ रहा है, नो रैप। नो का मतलब होता है नहीं और रैप का मतलब होता है उसको तोड़ना। लाइक अगर इसके डेफिनेशन के बारे में बात करें कि सफ़ेद जगह के अंदर कोई भी टेक्स्ट रैप नहीं होगा, मतलब टूटेगा नहीं, वो कंटिन्यू रहेगा उसी रो में जब तक हम किसी बी आर टैग का यूज़ नहीं कर लेते। बी आर टैग मतलब बी आर होता है ब्रेक, उस टैग को ब्रेक कर देता है, वो जो भी लाइन लिखी हुई है बी आर का यूज़ करके उस टैग को हम ब्रेक कर सकते हैं। लाइक बी आर टैग होता है ये वाला, ये होता है बी आर टैग, ठीक है। अगर हम किसी लाइन में बी आर टैग लगा देते हैं एच टी एम एल के अंदर तो वो ब्रेक हो जाता है, वो नेक्स्ट लाइन में आ जाता है। तो ये यही कह रहा है कि ये कंटिन्यू रहेगा, कोई भी रैप नहीं होगा जब तक हम कोई बी आर टैग यूज़ नहीं करते हैं। तो पता चल गया वाइट स्पेस नो रैप क्या होता है। देन हम इसमें नीचे आते हैं, नीचे आके हम इसमें टी डी लिखेंगे, देन इसको एक कंडीशन देंगे एंथ ऑफ टाइप, देन इसके अंदर हम लिख देंगे वन, ठीक है, एंड इसमें एक कंडीशन और देंगे बिफोर, ओके। देन इसके अंदर हम लिखेंगे कंटेंट, देन इसमें जो हमने यहाँ पे हमारा क्या कंटेंट लिखा था, फर्स्ट नेम, ठीक है, इसको मैं कॉपी करता हूँ, देन यहाँ पे आता हूँ CSS के अंदर, इसको कर देता हूँ मैं अंदर पेस्ट, ठीक है। देन इसको यहाँ पे मैं कर देता हूँ बाहर जाके क्लोज, इसको मैं से यहाँ पे कॉपी करता हूँ, देन नीचे आके कर देता हूँ पेस्ट, नीचे आके पेस्ट, नीचे आके पेस्ट, नीचे आके पेस्ट। हमने कॉलम कितने लिए हमने यहाँ पे गिनने थे पहले, कितने लिए थे, एक दो तीन चार पाँच छः लिए हैं ना, तो यहाँ पे छः बार इसको पेस्ट करते जाएंगे, लाइक छः हो गए मेरे। इसको भी मैं यहाँ पे पहला ये कर देता हूँ दो, इसको करता हूँ तीन, इसको कंटिन्यू करते हैं छः तक, फाइव एंड सिक्स, ठीक है। देन इस फर्स्ट नेम को मैं यहाँ पे देखता हूँ क्या है हमारा, हमारे यहाँ पे लास्ट नेम है, इसको मैं करता हूँ कॉपी, देन CSS में जाऊँगा, देन इसको मैं कर दूँगा पेस्ट। फिर अगला देखेंगे क्या है, ईमेल, कॉपी, सिंपल पेस्ट।
ऐसे हम सारा कंप्लीट कर लेंगे अपना कॉपी पेस्ट। तो गाइज़ मैंने यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लिया है, इसको कंप्लीट हो चुका है हमारा। तो ये हमारा हो गया कंप्लीट, ठीक है। तो अभी तक मैंने इस फाइल को सेव नहीं किया है। अब जैसे ही मैं इस फाइल को करता हूँ सेव, देखो यहाँ पे आ जाएगा, शो हो जाएगा हमारी Table. तो यहाँ कुछ ना कुछ हमसे दिक्कत हुई है, पता नहीं कहाँ पे दिक्कत हुई, उसको एक बार चेक करते हैं। कंप्लीट ऊपर से स्टार्ट करते हैं। एक हमारे यहाँ तक तो कंप्लीट हो रखा था, हमारे यहाँ तक वर्क कर रहा था, लेकिन जैसे नीचे से काम किया तो नीचे कुछ इशू आया होगा। यहाँ तक तो बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे भी कोई कमी नहीं है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। सॉरी गाइज, यहाँ पे मैंने कॉमा लगा दिया था, ये कॉमा नहीं लगाना, इसको कॉमा को हटाता हूँ मैं, देन सेव करके देखता हूँ। ठीक है गाइज, यहाँ पे देखो आपकी Table आ रही है, responsive table है बिल्कुल। यहाँ पे first name, last name, email, number, date of birth and education. Like देखो जैसे मैंने यहाँ पे first name, last name, email, date of birth यहाँ पे वगैरह डाल रखे हैं, तो सिंपल उसके ही आगे हमारा डेटा आ रहा है। अगर मैं इसको फुल विड्थ पे करूँगा, देखो डेस्कटॉप पे काम नहीं कर रहा, हमारे responsive जैसे इस साइज़ को स्मॉल कर रहे हैं। यहाँ पे ऊपर देखना, जो मैंने साइज़ दिया था इसका, उस पर आती ये स्मॉल हो जाएगा, 24 पे आती ये स्मॉल हो रहा है, देखो 24 हो गया। अब देखो मैं इसको यहाँ पे करता हूँ CSS में जाके इसको करता हूँ मैं 900, इसको करूँगा सेव, देन सिंपल फिर से मैं इसको देखूँगा करके, देखो 900 पे आते ही इसका स्टाइल हो जा रहा है responsive, ठीक है। और देखो इसको थोड़ा और गुड लुकिंग बनाने के लिए इसको हम कलर देंगे। अब यहाँ पे जो ये रो है पूरी की पूरी, इसको मैं कलर देने वाला हूँ, लेकिन हम ऑड वाइज कलर देंगे। लाइक मैं इसको कलर दूंगा, देन इसको दूंगा, इससे थोड़ा अट्रैक्टिव सा लगेगा। तो उसके लिए आपको यहाँ पे एक कोड लिखना है, टी आर, टी आर एंथ इसकी चाइल्ड, देन इसको हम कंडीशन देंगे ओड, ठीक है। देन इसके अंदर हम कलर डालेंगे बैकग्राउंड, इसको मैं कलर दे देता हूँ सी सी सी, ठीक है। ये मैंने कर दिया बंद। अब इसको मैं सेव जैसे ही सेव करता हूँ, ये देखो ये हो गया हमारा कलर चेंज, ऑड में आ गया। और अगर आप इसको आप चाहो तो यहाँ पे इवन भी कर सकते हो, इवन, ठीक है। तो ये इवन में हो गया यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। ऑड में ही ठीक लग रहा है तो मैं इसको ऑड ही कर दूंगा। ये हो गया ऑड में आपकी Table, ठीक है। क्या मस्त Table लग रही है, बिल्कुल एकदम धांसू टाइप की। जैसे मैं इसको बड़ा करता हूँ देन कुछ नहीं हो रहा, responsive में आके एकदम अच्छे से अलाइन हुई Table है।
First name last name एकदम बिल्कुल राइट में तो आपकी हेडिंग्स आ रही हैं और लेफ्ट में आपका डेटा आ रहा है सारा। तो आज कुछ मैंने आपको नया सिखाया है कि आप भी ऐसी एक एडवांस responsive table बना सकते हो। तो दोस्तों इस तरह की वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, लेकिन आपका एक मिनट नहीं लगेगा इस वीडियो को लाइक करने में। तो ये वीडियो अगर आपको थोड़ी भी नॉलेजेबल लगी हो तो अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दो। अगर इस तरह का नॉलेजेबल कंटेंट आप डेली देखना चाहते हो तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेना ताकि मेरी हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए और आपसे मेरी कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए good bye, tata, see you soon.